नमस्कार दोस्तों, taiyari jeet ki चैनल पर आप सभी सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत स्वागत है। चैनल द्वारा UPPCS की तैयारी चल रही है और Current AFFAIRS, सबसे महत्वपूर्ण Current AFFAIRS की सीरीज़ जो है चल रही है, जिसमें चार वीडियो जो है अपलोड हो चुके हैं। जो लोग नए हैं, पहली बार आ रहे हैं, तो उनको मैं बता दूं कि बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो हैं पिछले चार वीडियो में डाले जा चुके हैं। ये पांचवा हिस्सा है और ये भी प्लेलिस्ट में डाल दिया जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में 30 सबसे अधिक महत्वपूर्ण Current AFFAIRS हैं, जिसमें से सात क्वेश्चंस अकेले उत्तर प्रदेश पर आधारित हैं, इसलिए ये वीडियो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि अन्य वीडियो इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। वीडियो को मज़ेदार बनाने के लिए मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, दो तीन सवाल पूछूंगा। शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान, जिसको मंजूरी मिली है 22 सितंबर को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा, इसकी स्थापना कहाँ की जा रही है? दूसरा प्रश्न, उत्तर प्रदेश भूसंपदा अपीलीय अधिकरण के पहले अध्यक्ष कौन बनेंगे, जिसकी घोषणा जो है सितंबर में हो गई है। इसके अलावा एशिया की सबसे बड़ी जो नहर परियोजना है उसको उत्तर प्रदेश के किस जनपद से भारतीय प्रधानमंत्री ने राष्ट्र को समर्पित किया? तो वीडियो जब तक चल रही है तब तक आप कमेंट कर दीजिए फटाफट, और मैं वीडियो को शुरू करता हूं। UPPCS PT 2018 special current affairs की सीरीज़ है, ये पांचवा वीडियो है। प्लेलिस्ट में सभी सेक्शन में वीडियोस पड़े हुए हैं और इस वीडियो के लिंक में भी मैं जो है बाकी चारों वीडियो की जो है लिंक दे दूंगा, तो जो लोग नए हैं उसको जाकर जो है देख लें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और आइकन बेल जो है घंटे का निशान उसको प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि तभी नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती है। पहला प्रश्न है, अगस्त का करंट है। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा ताजमहल के औद्योगिक प्रदूषण के मुद्दे के समाधान हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया? तो इनका नाम है केंद्रीय पर्यावरण वन तथा जलवायु परिवर्तन सचिव सी के मिश्रा जी। सी के मिश्रा जी जो है ताजमहल के औद्योगिक प्रदूषण के मुद्दे पर जो समिति गठित की गई है उसकी अध्यक्षता करेंगे। ताजमहल आगरा यूपी से रिलेटेड करंट इंपॉर्टेंट है। एशिया की सबसे बड़ी नहर परियोजना, ठीक है, और मिर्जापुर से जो है राष्ट्र को समर्पित की है और परियोजना का नाम है बाण सागर परियोजना, और ये संयुक्त परियोजना है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की, ठीक है। आपसे तारीख भी पूछी जा सकती है, इसलिए डेट को भी याद रखें। 15 जुलाई 2018 को भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ ने मिर्जापुर से बाण सागर परियोजना को, जो कि पिछले उनतालीस सालों से निर्माणाधीन थी, उसको राष्ट्र को समर्पित किया। पूरी हो गई बाण सागर परियोजना। एक क्वेश्चन बन सकता है, कमेंट करके उत्तर बताइएगा कि बाण सागर परियोजना किस नदी पर है, ठीक है। और ये संयुक्त परियोजना है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की, याद रखिएगा। और बहुउद्देशीय परियोजना है, ये भी याद रखिएगा।
10 से 12 अक्टूबर 2018 के मध्य थोक बाजार विश्व संघ, जो कि हर तीन साल पर एक बार होता है और अब तक भारत में एक बार भी नहीं हुआ था, ये भारत का अपने आप में पहला होस्ट किया हुआ तैंतीसवां सम्मेलन है। ये कहाँ आयोजित हुआ? गुरुग्राम, हरियाणा। भारत में पहली बार ये हुआ है, याद रखिएगा, और हर तीन साल पर एक बार होता है। तो थोक बाजार विश्व संघ का तैंतीसवां सम्मेलन कहाँ हुआ? गुरुग्राम, हरियाणा। 10 अगस्त 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस एकल खिड़की एकीकृत पर्यावरण प्रबंधन प्रणाली को लॉन्च किया है, उसका क्या नाम रखा गया है? उसका नाम रखा गया है परिवेश। परिवेश, याद रखिएगा। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा मॉब लीचिंग, क्वेश्चन सीधा पूछेगा अगर उसको बनाना हुआ तो, कि मॉब लीचिंग पर गठित, मॉब लीचिंग पर केंद्र सरकार द्वारा गठित समिति की अध्यक्षता कौन करेंगे? तो गृह सचिव राजीव गौबा। फिर से सुने, केंद्र सरकार द्वारा मॉब लीचिंग की समस्या से निपटने के लिए उपयुक्त समाधान हेतु किसकी अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है? गृह सचिव राजीव गौबा। 18 जुलाई 2018 को प्रधानमंत्री के आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जनपद में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना को स्वीकृति प्राप्त हो गई है 18 जुलाई को? तो वो है सलेमपुर देवरिया। सलेमपुर देवरिया में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी केंद्र सरकार द्वारा। हाल ही में किस राष्ट्र के साथ नेपाल सागर माथा फ्रेंडशिप 2018 आयोजित किया गया? तो चीन और नेपाल के बीच। इसके अलावा एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि टू प्लस टू वार्ता किन राष्ट्रों के बीच में हुई है? नई दिल्ली में भारत और अमेरिका के बीच में। आठवां प्रश्न, कौशल भारत मिशन या फिर स्किल इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? वरुण धवन और अनुष्का शर्मा। इसके अलावा सड़क सुरक्षा जो अभी उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अक्षय कुमार। ये भी याद रखना है सड़क सुरक्षा से। स्किल इंडिया कौशल भारत मिशन के नए ब्रांड एम्बेसडर वरुण धवन और अनुष्का शर्मा। हाल ही में भारत को तीन वर्ष के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का सदस्य चुन लिया गया है। ऑप्शन में कई अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के नाम दे देगा, W T O, UNICEF, UNESCO, U N S, U N H R C, तो आपको पता होना चाहिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद, ठीक है, U N H R C. हाल ही में भारत के किस राज्य शहर में जीका वायरस का पहला मामला देखने में आया? तो ये राज्य है राजस्थान, राजस्थान के जयपुर, जो कि उसकी राजधानी है। जयपुर में जीका वायरस का पहला मामला देखने में आया और ये क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट है।
अठारहवें एशियाई खेलों में समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक, इस तरह के प्रश्न अक्सर पूछ लेता है UPPCS में। ध्वजवाहक कौन था? रानी रामपाल। रानी रामपाल समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक जो है वो थी, ठीक है, रानी रामपाल। 19वें एशियाई खेल का आयोजन कहाँ होगा? चीन में होगा, ये भी याद रखिएगा। 2022 में होंगे अब, तो चीन में होंगे, चार साल बाद चीन में। इंडियन बैंक एसोसिएशन आईबीए का नया अध्यक्ष कौन बना है? सुनील मेहता। सुनील मेहता जी बने हैं। 4 सितंबर 2018 को चेंगवोन में आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में पुरुषों के 50 मीटर पिस्टल समारोह में स्वर्ण पदक किसने जीता है? ओम प्रकाश मिथारवाल ने। और इस चैंपियनशिप में अभी तक जीतू राय ने सिर्फ रज, रजत पदक जीता था, सिल्वर मेडल जीता था, लेकिन ओम प्रकाश मिथारवाल ने जो है इसमें गोल्ड मेडल जीता है, इसलिए प्रश्न बन सकता है। असम के पहले खेल राजदूत के रूप में किसे नामित किया गया है? ये हैं हिमा दास जी, जिन्होंने अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप जो हुई थी टेम्पेरे फिनलैंड में 400 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक जीता था और बहुत कवरेज इनको दी गई थी राष्ट्रीय स्तर पर हिमा दास जी को, और ये क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो असम के पहले खेल राजदूत के रूप में किसे नामित किया गया है? हिमा दास। दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप 2018, इसके अलावा सैफ कप 2018 किसने जीता है? तो सैफ कप पर ध्यान जरूर रखिएगा, क्वेश्चन बनकर पूछा जा चुका है पहले भी। सैफ कप काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत जीतता आ रहा था और इसको इस बार मालदीव ने दोनों ही को दोनों ही कप जो हैं, दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन कप और सैफ कप भी मालदीव ने जीता है। भारत को हरा करके जीता है सैफ कप मालदीव ने। तो ये क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट है और बना भी है। हाल ही में किस राष्ट्र में भारत के सहयोग से महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र की स्थापना की गई है? तो ये है नाइजर, और भारत की प्रतिनिधि सुषमा स्वराज जी जो है वहाँ पे प्रेजेंट थी, ठीक है। इसलिए याद रखिएगा भारत के सहयोग के साथ नाइजर में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र की स्थापना की गई है। 11 अक्टूबर का करंट है। 6 अक्टूबर से 19 दिसंबर के बीच किस राज्य में मीजल्स खसरा रूबेला टीकाकरण महाअभियान लॉन्च किया गया है? कुछ समय पहले झारखंड में लॉन्च किया गया था, लेकिन जो तारीख है उसके हिसाब से छत्तीसगढ़ में जो है इसका आयोजन महाअभियान जो है लॉन्च किया जा रहा है, क्योंकि पिचासी लाख बच्चों को टीके लगाए जाएंगे। क्वेश्चन बन सकता है। इससे पहले झारखंड में ऐसा ही अभियान चलाया गया था, यहाँ पर छत्तीसगढ़।
भारत और अमेरिका के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम रखा गया था, रखा गया है युद्ध अभ्यास 2018, जो कि सितंबर में ही हुआ, अभी हाल ही में हुआ ये युद्ध अभ्यास 2018 कहाँ आयोजित हुआ? चौबटिया उत्तराखंड, चौबटिया उत्तराखंड में। चौदहवां नौसैन्य अभ्यास अभ्यास ककाडू कहाँ आयोजित हुआ? और यह आयोजित हुआ था उनतीस अगस्त से 15 सितंबर के बीच में ऑस्ट्रेलिया में। ककाडू नौसैन्य अभ्यास ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। आयुष्मान भारत योजना का प्रारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस तिथि को किया गया? ये क्वेश्चन बन सकता है 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस पर, और ये हमारा बहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस था, ये भी याद रखिएगा। और आयुष्मान भारत योजना का शुभारंभ मध्य प्रदेश से किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा, तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो तीन फैक्ट पता चल रहे हैं आपको। बहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस था, 15 अगस्त वो तारीख थी जब आयुष्मान भारत योजना का प्रारंभ किया गया मध्य प्रदेश से। क्वेश्चन नंबर 21, 25 जून 2018 का करंट है। उत्तर प्रदेश में किस नदी का सफाई अभियान चलाया गया, यानी कि किस नदी के लिए सफाई अभियान चलाया गया? तो खुद योगी आदित्यनाथ जी ने जो है सफाई करते हुए इस आरंभ को, इस अभियान को आरंभ किया था। और ये नदी है गोमती नदी, और इसका जो है उद्गम कहाँ हुआ है? पीलीभीत जिले से गोमत ताल से। ये क्वेश्चन खुद अपने आप में पूछा गया है कि गोमती नदी का उद्गम केंद्र कहाँ है, तो पता होना चाहिए पीलीभीत जिले के गोमत ताल से। इसके अलावा जो है क्वेश्चन ये भी बन सकता है, गोमती नदी किस स्थल पर गंगा से मिलती है? तो केंथी स्थल पर गंगा से मिलती है, ठीक है। और काफ़ी जो है बड़ा अभियान चलाया था मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोमती नदी की सफाई को लेकर के, और इसकी तारीख है 25 जून 2018। क्वेश्चन बन के आ सकता है कि गोमती नदी किस स्थान पर गंगा से मिलती है? केंथी नामक स्थल पर गंगा से मिलती है, पीलीभीत जिले से जो है निकलती है। उद्गम केंद्र है गोमत ताल, पीलीभीत गोमत ताल। हाल ही में ऑपरेशन निस्तार के तहत यमन के सोकोत्रा द्वीप में फंसे 38 भारतीयों को सफलतापूर्वक निकाला गया। तो ऑपरेशन निस्तार जो है भारत सरकार द्वारा कहाँ चलाया गया? 38 भारतीयों को बचाने के लिए यमन के सोकोत्रा द्वीप पर। हाल ही में आप सभी जानते हैं कि अभी सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा हुई, जिसमें कि अड़सठ हज़ार की करीब जो है पोस्ट थी और उसमें अनियमितता जो है देखने में आई थी। तो उसी संदर्भ में ये प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसकी अध्यक्षता में सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा में हुई अनियमितताओं हेतु उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है? संजय आर भूसरेड्डी।
संजय आर भूसरेडी, ठीक है, इसको याद रख लीजिएगा। 9 जुलाई 2018 का करंट। हाल ही में राष्ट्रीय हरित अधिकरण, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? जस्टिस आदर्श कुमार गोयल। ए के गोयल भी ऑप्शन में हो सकता है, इसलिए याद रखिएगा जस्टिस आदर्श कुमार गोयल, ए के गोयल नाम से भी जो है ये फेमस हैं। तो हाल ही में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बना है? जस्टिस आदर्श कुमार गोयल। हाल ही में जीएसटी परिषद ने अपनी उनतीसवीं बैठक में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम एमएसएमईएस क्षेत्र के लिए किसकी अध्यक्षता में एक उप समिति का गठन किया है? नाम है उनका शिव प्रताप शुक्ला। ठीक है, जीएसटी परिषद ने गठित की है समिति, इसलिए क्वेश्चन बन सकता है। अखबारों में आया था ये क्वेश्चन नंबर 26, डेटा संरक्षण फ्रेमवर्क पर एक विशेषज्ञ समिति गठित की गई थी केंद्र सरकार द्वारा, जिसने जो है अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपी है। तो इस विशेषज्ञ समिति की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? न्यायमूर्ति बी एन राव द्वारा। डाटा संरक्षण फ्रेमवर्क पर विशेषज्ञ समिति की अध्यक्षता की थी न्यायमूर्ति बी एन राव द्वारा। केंद्र सरकार को इसने अभी हाल ही में अपनी रिपोर्ट सौंपी है। आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार कहलाने वाले प्रतिष्ठित प्रतिचकर पुरस्कार 2018 किस भारतीय को पहली बार दिया गया है? किस भारतीय को प्रदान किया गया है? बालकृष्ण दोषी। याद रख लीजिए, इंपॉर्टेंट है, अभी तक क्वेश्चन बना नहीं है किसी, तो ये बन सकता है। ठीक है, प्रितिचकर पुरस्कार 2018 आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार इसको कहा जाता है और ये मिला है बालकृष्ण दोषी को। 10 अक्टूबर का करंट है। फीफा द्वारा हाल ही में जारी नवीनतम रैंकिंग में भारत का स्थान क्या रहा? तो भारत का स्थान रहा सत्तानवे और टॉप पे कौन रहा? बेल्जियम और फ्रांस। पिछले 25 सालों में पहली बार हुआ है कि कोई दो टीमें एक साथ संयुक्त रूप से प्रथम रैंक पे रही हैं। तो क्वेश्चन बन सकता है, क्वेश्चन बनाने में किसी भी तरह से बनाया जा सकता है। UPPCS है, हमें हर तरह से तैयार होकर चलना है। फीफा द्वारा जारी नवीनतम रैंकिंग में सत्तानवे रैंक है भारत की और टॉप पर है बेल्जियम और फ्रांस संयुक्त रूप से। पहली बार हुआ है पिछले 25 वर्षों में। 25 सितंबर 2018 को संपन्न उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान को मंजूरी प्रदान की गई है और ये कहाँ स्थापित होगा? गोरखपुर में। और इसको शामिल करते हुए कुल मिला के तीन प्राणी उद्यान हो जाएंगे राज्य के, लखनऊ, कानपुर और गोरखपुर। तो शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान को मंजूरी मिली है और ये स्थापित होगा गोरखपुर में।
22 सितंबर 2018 का करंट है। 22 सितंबर 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश भू संपदा अपील अधिकरण का गठन किया। इस अधिकरण का पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? न्यायमूर्ति तरुण अग्रवाल। ठीक है, यूपी रेरा भी जो है कई बार शॉर्ट फॉर्म में इसको कह देते हैं, यूपी रेरा। तो पूरा फुल फॉर्म है उत्तर प्रदेश भू संपदा अपीलीय अधिकरण के पहले अध्यक्ष बनेंगे न्यायमूर्ति तरुण अग्रवाल। तो इस प्रकार से 30 प्रश्न जो है हमारे कंप्लीट हुए। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें और अपनी तैयारी को बेहतर से बेहतर बनाएं। CURRENT AFFAIRS के अभी कुछ वीडियो और आने बाकी हैं। खेल के ऊपर मैं एक स्पष्ट रूप से अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें सभी खेलों को जो महत्वपूर्ण इवेंट्स हैं खेल से संबंधित और जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं उसको उस वीडियो में लेके आऊँगा। तब तक के लिए तैयारी करें और टेंशन फ्री रहें। पेपर नज़दीक है तो भी जो है अपने पर सेल्फ बिलीव रखते हुए आगे बढ़ते रहें, तैयारी करते रहें। नमस्कार, धन्यवाद।